जापान की एकोनोमी ओफिशली रिसेशन की और बढ़िक चुकी है तो चलिए आगे देखते हैं तो पहले जान लेते हैं कि रिसेशन का मतलब क्या है तो रिसेशन अगर होता है किसी कंटरे में तो उसके क्या एफेक्ट्स है तो जैसे अभी हम देखें कि जापान एक रिसेशन की और बढ़ रहा है मतलब क्या है कि उनकी जो जीडीपी है वो कंटिनेसली स्लिप हो रही है मेंस कोई एक साल में चार कौटर होते हैं तो अगर चार कौटर में से कंटिनेसली वो दो कौटर में उनकी जीडीपी डिक्रीज होती है या फिर स्लिप होती है तो उनकी जीडीपी बहुत लो हो जाती है तो उसे एक रेसेशन माना जाता है 2020 के पहले तीन माहिने में ये जापन की जीडीपी लगबग 3.4 प्रतिशत है हो गई है अगर 2019 की बात करें तो जापन की जीडीपी 6.4 तकी सीमित रह गई थी इसका यह मतलब है कि जापन में रेसेशन काफी जल्दी से बढ़ रहा है एक्सपर्ट के इसाब से जापन की जीडीपी है वो करीब-करीब 4.5 प्रतिशत से ड्रॉप होने वाली थी बट 2020 के फर्स्ट कॉर्टर में ही उनकी जीडीपी अल्मोस्ट 3.4 प्रतिशत ड्रॉप हो गई जो उनके लिए एक बड़ी समझते की बात है एबे शिंजो जो प्राइम मिनिस्टर है जापन के उन्होंने नाशनल एमर्जनसी एप्रिल माइने में जापन में लगा रखी थी करोना वाइरस को देखते हुए बट उनकी जीडीपी दो कॉर्टर में स्किप हो गई इसका यह मतलब है कि जापन जो दुनिया के सबसे लार्जेस्ट एकोनॉमी है वो रिसेशन के और बढ़ चुकी है क्योंकि उनके जो दोनों कॉर्टर में जो जीडीपी है वो कंटिनिसली स्लिप हो गई है और कुछ-कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा भी बताया गया है कि जापन की जो जीडीपी है वो अल्मोस्ट तो 21.5 प्रतिशत से स्लिप हो सकती है जो कि उनके लिए एक बुरी खबर है अगर रिपोर्ट्स का यानुमान सही साबुत हता है तो जापन में अब तक सबसे बड़ा रिसेशन होगा 1955 के बाद से यशु तोशी निशी मारू जो की जापन गवर्मेंट के एकोनॉमी मिनेस्टर है उनके इसाब से वह एक सेकेंड बजट प्लान करने वाले है जिससे स्मॉल बिजनेस या फिर जो बिगर सबसेटरी फर्म से उनको इससे फायदा होगा गवर्मेंट अफ जापन ने उनके जो सेल्स टैक्स थे वो पहले आठ प्रतिशत थे जो कि उन्होंने अब बढ़ा कर 10 प्रतिशत करें इससे उनके जो प्राइम मिनेस्टर है शीन्जो एवे उनके इसाब से यह मूव उनके गवर्मेंट के लिए फायदेबन साभीत हो सकता है कोरोना की महामारी ने जापन की जो इकनोम है उसको बहुत ज्यादा हीट किया है उनकी जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पर इस पर ज्यादा असर दिखाईद पड़ता है जापनिक ऐसी कंट्री है जो गाडियो और मोटर साइकल्स बेचने में पूरी दुनिया में जाना बाहर से उनकी बाहर से कोई भी डिमांड नहीं है इसलिए उनकी जो इकनामी है वो दिन बर दिन कम होते जा रही है उलम्पिक के जो 2020 में होने वाले थे उने भी आगे डखेल दिया गया दूसरे देशों से आने वाले नागरिको का वीजा भी कैंसल कर दिया गया प्राइम म अबर जन से डिकलेर कर दी जिसकी वज़े से जापन को एक सॉफ्ट लॉकडाउन में जाना पड़ा जिसे वो करोना वायरस से बच सके काफी इकनोमिस्ट के हिसाब से जब तक लॉकडाउन हटता नहीं है तब तक जापन कितना भी मन पैसा इन्वेस्ट करें तब तक उनकी ग्रोथ बहुत कम दर से होगी तो यह एक चापान के लिए कुछ बुरी कबर हो सती है बट जैसा जैसे टाइम जाता है और सभी लोग अपना लोकडाउन पालते हैं तो एक ना एक दिन यह लोगा कोरोना संकट खतम होगा तो यह आशा करते हैं तो वीडियो को देखने के क्षेर देखने राड़度 की